बाबरी केस में bjp के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी, Murli Manohar Joshi, Uma Bharti सहित बारह लोगों के खिलाफ आज होने वाली सुनवाई सुप्रीम कोर्ट ने कल तक के लिए टाल दी है। इन नेताओं पर आपराधिक साजिश रचने का मुकदमा चल सकता है, क्योंकि पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि टेक्निकल ग्राउंड पर इन लोगों को राहत नहीं दी जा सकती। कोर्ट ने सी बी आई से पूछा है कि इन लोगों के ऊपर से जब हाईकोर्ट ने आपराधिक साजिश रचने की धारा हटाई थी तो पूरक आरोप पत्र दाखिल क्यों नहीं किया। कोर्ट ने कहा था कि सिर्फ तकनीकी आधार पर किसी को राहत नहीं दी जा सकती है। इसके साथ ही कोर्ट ने यह भी पूछा था कि मामले की सुनवाई दो अलग अलग अदालतों में चलाने के बजाय एक ही जगह क्यों न की जाए। कोर्ट ने कहा कि रायबरेली में चल रही सुनवाई को लखनऊ ट्रांसफर क्यों न कर दिया जाए, क्योंकि इससे जुड़ा का एक मामला पहले ही वहां पर चल रहा है। गौरतलब है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने विशेष अदालत के फैसले की पुष्टि करते हुए I P C की धारा एक सौ बीस बी आपराधिक साजिश हटा दिया था।